कोरोना काल के 2 साल बाद अब एक बार फिर मंकी पॉक्स वायरल का खतरा मंडराने लगा है। ये पहला मौका है जब अफ्रीका से बाहर इसका प्रसार देखा जा रहा है। विशेषज्ञों का कहना है कि ये पिछले कुछ समय से संक्रमण फैल रहा है, जिस पर किसी का ध्यान नहीं गया। अच्छी बात यह है कि अब तक इस संक्रमण से किसी की मौत होने की खबर नहीं है। इसी कड़ी में इंदौर के स्वास्थ्य विभाग द्वारा भी इस बीमारी से लड़ने की तैयारी की गई है। दुनिया कोविड के कोहराम से पूरी तरह उबर भी नहीं पाई कि मंकी पॉक्स नाम का एक नया वायरल इन्फेक्शन यूरोप के देशों में फैल रहा है। अच्छी बात यह है कि भारत में अब तक मंकी पॉक्स का कोई मरीज नहीं मिला है। इंसानों में मंकी पॉक्स का पहला केस वर्ष 1970 में कांगो में मिला था। आमतौर पर यह वायरस एक प्रकार के बंदर को संक्रमित करता है। आमतौर पर इस बीमारी के लक्षण बुखार, सिर दर्द, बदन दर्द, शरीर पर दाने हैं। आपको बता दें कि इस बीमारी का इलाज मिजल्स की वैक्सीन है। साथ ही 20 दिन के आइसोलेशन से सभी मरीज ठीक हो रहे हैं।
नहीं, अभी तक अब यानी कोई स्टेट ऐसे कोई गाइडलाइन आई नहीं इसके लिए, और मगर फिर भी जो हम नेट से और इसमें देख रहे हैं उसमें ये रहता है कि जिस तरह से मीज़ल्स के लक्षण है उस अधिकतर उसमें से लक्षण हमको दिख रहे हैं, जैसे मसल्स में पेन होना, बॉडी एक होना, फिर पिंपल्स वगैरह आ जाते हैं, पूरी बॉडी में आ जाते हैं। उसके अलावा हम देख रहे हैं कि हमारी लिम्फ नोड्स जो रहती है उनमें स्वेलिंग हो जाता है, मसल्स पेन ज़्यादा होता है, इस तरह से रहता है इन्फेक्शन। और ये ड्रॉपलेट इन्फेक्शन है, किसी से भी या इन्फेक्टेड मैन टू मैन है, तो इसमें यह है कि आइसोलेशन ज़रूर होना चाहिए। मगर अभी इसकी कोई विशेष हमारे यहाँ गाइडलाइन आई नहीं है कि क्या करना, और ना कोई केस ऐसे रिपोर्टेड अभी हो रहे हैं। मगर फिर भी अगर ये केसेस जो हम नेट से देख रहे हैं और जो बातें हैं तो उससे हम लोग अलर्ट तो है, अपना डिस्ट्रिक्ट इंदौर पूरा अलर्ट है। जैसे गाइडलाइन आएगी तो आपको बता देंगे।
सर, पब्लिक को किस तरह की चेतावनी देंगे आप, किस तरह का सजेशन देंगे, किस तरह का ध्यान रखें?
नहीं, उनमें कोई ऐसा पैनिक वाला होने की अभी ज़रूरत नहीं है कि कोई ऐसा केसेस हमारे पर रिपोर्टेड हुए, क्योंकि अभी ये पूरा चल रहा है तो इसके बारे में ज़रूर जानना चाहिए कि क्या क्या लक्षण हो सकते हैं। बुखार आ सकता है, ठंडी लग सकती है, जी मतलब घबराहट जैसी लग सकती है, लिम्फ नोड्स वगैरह का सूजन आ सकता है, मसल्स पेन हो सकता है, हेडेक हो सकता है, ये सब चीज़ें हैं उनमें। जैसे मीज़ल्स में जिस तरह के लक्षण आते हैं बच्चों में उस तरह से, और बॉडी में बारीक बारीक दाने टाइप के रहेंगे, पिंपल्स वगैरह रहेंगे, और ट्रीटमेंट हो जाता है इसका।
आपका नाम है?
मैं डॉक्टर BS Satya semi.
संक्रामक रोगों के विशेषज्ञों का कहना है कि पिछले 50 वर्षों में मध्य और पश्चिम अफ्रीकी देशों के बाहर मंकी पॉक्स के केस नहीं के बराबर मिले हैं। इसी कारण से यूरोप में अचानक बढ़ी संख्या में इसके मरीजों के मिलने से चिंता बढ़ गई है। इंदौर से देवेंद्र मालवीय की रिपोर्ट।